नमस्कार, VKB News के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आज आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। अंडरवर्ल्ड से धमकी भरे फोन आने की फहरिस्त काफी लंबी रही है। उगाही के मामले से लेकर संपत्ति हथियाने के मामलों में अक्सर सुना जाता रहा है, लेकिन बीच में ऐसे फोनों का सिलसिला लगभग थम सा गया था। अब अचानक नासिक जिले में हंगामा मचा हुआ है। कारण एक फोन है जो अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन के नाम से आया है। शिवसेना विधायक सुहास कांडे की नींद उड़ी हुई है। वह पुलिस के पास गुहार लेकर पहुंचे हैं। खौफजदा करने वाली इस खबर के अलावा एक और हैरत भरी जानकारी मिल रही है। महाराष्ट्र के कलवा स्थित स्वास्थ्य केंद्र से लापरवाही का बड़ा मामला सामने आया है। यहाँ के अतकोनेश्वर स्वास्थ्य केंद्र पर कोरोना का टीका लगवाने आए व्यक्ति को रेबिस का इंजेक्शन लगा दिया गया। इसके बाद हंगामा मचा हुआ है। हंगामा प्रवर्तन निदेशालय के दावे से भी मचा है। ईडी ने यह दावा किया है कि यवतमाल वासिम से शिवसेना सांसद भावना गवली ने सईद खान व उसके साथियों के साथ मिलकर एक साजिश के तहत महिला उत्कर्ष प्रतिष्ठान ट्रस्ट को कंपनी में परिवर्तित किया है, ताकि ट्रस्ट की उनहत्तर करोड़ रुपए की संपत्ति पर नियंत्रण पाया जा सके। भाजपा के पूर्व सांसद किरीट सोमैया लगातार घोटाले का बम फोड़ते जा रहे हैं। अब उन्होंने प्रदेश के ग्रामीण विकास मंत्री हसन मुश्रीफ के खिलाफ 1500 करोड़ रुपए के कथित घोटाले का नया आरोप लगाया है। एक और बड़ी खबर यह है कि आगामी 9 अक्टूबर को सिंधुदुर्ग के चीपी एयरपोर्ट के उद्घाटन के अवसर पर मुख्यमंत्री ठाकरे और भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री राणे एक ही मंच पर मौजूद रहेंगे। पत्रिका में मुख्यमंत्री का नाम सबसे ऊपर है, दूसरे नंबर पर सिंधिया और तीसरे नंबर पर नारायण राणे का नाम है। प्रदेश के इन पांच बड़ी खबरों में आज राजनीतिक चर्चा के अलावा घोटाले का भी पर्दाफाश है। तो आइए अब इन पर विस्तार से नजर डालते हैं।
नासिक जिले में शिवसेना विधायक सुहास कांडे सुर्खियों में है। उनकी नींद उड़ी हुई है। कारण एक फोन है जो अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन के नाम से आया है। उन्होंने नासिक पुलिस कमिश्नर के पास शिकायत दर्ज कराई है। शिकायत के अनुसार उनके मोबाइल नंबर पर सोमवार रात को एक फोन आया था। फोन करने वाले ने खुद का नाम अक्षय निकालजे बताया और कहा कि वह अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन का भतीजा है। विधायक के मुताबिक कॉल करने वाला व्यक्ति उनसे हाईकोर्ट में दायर की गई याचिका को वापस लेने का दबाव बना रहा था। विधायक ने आरोप लगाया है कि नासिक डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी को जो फंड मिल रहा है वो उसका बंटवारा बराबर तरीके से नहीं कर रही है। इसको लेकर उनकी ओर से एक याचिका हाईकोर्ट में दर्ज कराई गई है। इसी याचिका को वापस लेने के लिए धमकी भरा फोन किया गया था। धमकी देने वाले व्यक्ति का कहना है कि अगर मैं याचिका वापस नहीं लेता हूं तो मेरे व मेरे परिवार के लिए ठीक नहीं होगा। पुलिस कमिश्नर दीपक पांडे ने बताया कि विधायक के पास आए फोन की जांच की जा रही है।
अभी हाल ही में सुहास कांडे ने एनसीपी के वरिष्ठ नेता छगन भुजबल को नासिक जिले के संरक्षक मंत्री के पद से हटाने की मांग करते हुए बॉम्बे एचसी का रुख किया था। कांडे ने 2019 में नंदगांव से भुजबल के बेटे को हराया था और उन्हें डर है कि अगर गठबंधन जारी रहा तो शिवसेना उनकी सीट का त्याग कर सकती है। महाराष्ट्र के कलवा स्थित स्वास्थ्य केंद्र से लापरवाही का मामला सामने आया है। यहाँ के अतकोनेश्वर स्वास्थ्य केंद्र पर कोरोना का टीका लगवाने आए व्यक्ति को रेबीज का इंजेक्शन लगा दिया गया। मामला सामने आने के बाद प्रशासन ने नर्स को निलंबित कर दिया है। इसके साथ ही पीड़ित व्यक्ति को डॉक्टरों की देखरेख में रखा गया है। जानकारी के मुताबिक अतकोनेश्वर स्वास्थ्य केंद्र पर सोमवार को राजकुमार यादव कोरोना का टीका लगवाने पहुंचे थे। उन्हें कोविशील्ड लगाई जानी थी, लेकिन राजकुमार यादव गलती से उस लाइन में खड़े हो गए जहां एंटी रेबीज इंजेक्शन लगाया जा रहा था। दरअसल जागरूकता के अभाव में उनसे गलती हो गई। जब उनकी बारी आई तो वहां मौजूद नर्स कीर्ति पोपड़े ने बिना कागज देखे उन्हें एंटी रेबीज इंजेक्शन लगा दिया। ये भारी चूक हुई। कम से कम कागजात देखने जरूरी थे। जब मामला सामने आया तो जिला प्रशासन में हड़कंप मच गया। अधिकारियों का कहना है कि किसी भी व्यक्ति के कागजों की जांच करना नर्स की जिम्मेदारी है। नर्स की लापरवाही से व्यक्ति की जान को खतरा पैदा हुआ है। कार्रवाई करते हुए तत्काल प्रभाव से नर्स को निलंबित कर दिया गया है। अधिकारियों ने बताया कि व्यक्ति की देखरेख डॉक्टरों की टीम कर रही है। प्रवर्तन निदेशालय ने कोर्ट में दावा किया है कि यवतमाल वासिम से शिवसेना सांसद भावना गवली ने सईद खान व उसके साथियों के साथ मिलकर एक साजिश के तहत महिला उत्कर्ष प्रतिष्ठान ट्रस्ट को कंपनी में परिवर्तित किया है, ताकि ट्रस्ट की उनहत्तर करोड़ रुपए की संपत्ति पर नियंत्रण पाया जा सके। प्रारंभिक जांच में पता चला है कि सांसद Gawali Risod urban cooperative society की चेयरमैन थी और वहां से महिला उत्कर्ष प्रतिष्ठान के खाते से बड़े पैमाने पर पैसे निकाले व जमा किए गए हैं। सांसद गवली के निर्देश पर ही पैसे जारी किए जाते थे। सोसाइटी के प्रबंधक रंजित इंगले ने अपने बयान में सांसद गवली के निजी सचिव अशोक गंडाले पर 18 करोड़ 18 लाख रुपए की वित्तीय अनियमितता का आरोप लगाया था, लेकिन जांच में खुलासा हुआ है कि पैसे की निकासी से जुड़े सारे निर्देश सोसाइटी की तत्कालीन चेयरमैन गवली ने दिए थे। ईडी ने हिरासत आवेदन में दावा किया है कि ट्रस्ट को कंपनी में बदलने के लिए काफी फर्जीवाड़ा किया गया, जिसके अंतर्गत दस्तावेज में फर्जी हस्ताक्षर तक किए गए। तीन जनवरी 2020 को ट्रस्ट से परिवर्तित हुई नई कंपनी में उनहत्तर करोड़ रुपए की संपत्ति स्थानांतरित की गई। भावना गवली की मां व खान इस कंपनी के निदेशक हैं। ट्रस्ट को कंपनी के रूप में परिवर्तित करने के लिए रजिस्टर ऑफ कंपनी के पास काफी फर्जी दस्तावेज पेश किए गए थे। भाजपा के पूर्व सांसद किरीट सोमैया ने प्रदेश के ग्रामीण विकास मंत्री हसन मुश्रीफ के खिलाफ 1500 करोड़ रुपए के कथित घोटाले का नया आरोप लगाया है। सोमैया ने कहा कि ग्राम विकास विभाग ने ग्राम पंचायतों को जीएसटी समेत अन्य टैक्स का रिटर्न फाइल करने के लिए टेंडर निकाला है। मुश्रीफ ने अपने दामाद की कंपनी को यह ठेका दिया है। इन आरोपों पर मंत्री मुश्रीफ ने कहा कि सोमैया के 1500 करोड़ रुपए के घोटाले के आरोप निराधार है। उन्होंने कहा कि ग्रामीण विकास विभाग ने ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषदों के ऑडिट के लिए कंपनी को 10 मार्च 2021 को ठेका दिया था।
लेकिन कंपनी को ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषदों के ऑडिट के लिए एक भी ऑर्डर नहीं मिला है और कंपनी को किसी तरह का कोई भुगतान भी नहीं दिया गया है। जब भुगतान हुआ ही नहीं तो 1500 करोड़ रुपए का घोटाला कैसे हो जाएगा? मुशरिफ ने कहा कि ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषदों के लिए ऑडिट का फैसला ऐच्छिक है। स्थानीय निकाय अपनी पसंद के अनुसार ऑडिट के लिए कंपनी का चयन कर सकती है। बता दें कि इसके पहले सोमैया ने मुशरिफ के बेनामी कंपनियों की जांच के लिए कोल्हापुर के मुरगुड़ पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई है। उन्होंने कहा कि यदि अगले सात दिनों में पुलिस ने मुशरिफ और उनके परिवार के खिलाफ मामला दर्ज नहीं किया तो मैं अदालत में जाऊंगा। आगामी 9 अक्टूबर को सिंधुदुर्ग के चिपी एयरपोर्ट के उद्घाटन के अवसर पर मुख्यमंत्री ठाकरे और भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री राणे एक ही मंच पर मौजूद रहेंगे। उद्घाटन का निमंत्रण पत्र छप गया है। इसके अनुसार आगामी 9 अक्टूबर को एयरपोर्ट का उद्घाटन होगा और उसी दिन दोपहर साढ़े बारह बजे विमान सेवा शुरू होगी। निमंत्रण पत्र के अनुसार मुख्यमंत्री ठाकरे एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे, जबकि केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, केंद्रीय मंत्री नारायण राणे, उप मुख्यमंत्री अजित पवार, राजस्व मंत्री बालासाहेब थोरात, उद्योग मंत्री सुभाष देसाई प्रमुख अतिथि के रूप में मौजूद रहेंगे। इस पत्रिका में मुख्यमंत्री का नाम सबसे ऊपर है, दूसरे नंबर पर सिंधिया और तीसरे नंबर पर नारायण राणे का नाम है। मिली जानकारी के अनुसार प्रोटोकॉल के अनुसार ये क्रम दिया गया है। इसके पहले नारायण राणे ने कहा था कि चिपी एयरपोर्ट के कार्यक्रम में मुख्यमंत्री आए ये जरूरी नहीं है। बता दें कि चिपी एयरपोर्ट के उद्घाटन को लेकर भाजपा और शिवसेना आमने सामने आ गए थे। राणे ने दावा किया था कि ये एयरपोर्ट केंद्र सरकार के अधीन आता है। वहीं शिवसेना की तरफ से कहा गया था कि ये एयरपोर्ट एमआईडीसी का है। चूंकि इसे पीपीपी मॉडल पर बनाया गया, इसलिए महाराष्ट्र का है। केंद्र ने केवल लाइसेंस दिया है।
देश में कोरोना मामलों की संख्या लगातार कम हो रही है और इसे टीकाकरण की उपलब्धि मानते हुए कई प्रदेश की सरकारें पूरी तरह अनलॉक की ओर बढ़ रही है। लगभग दो साल से बंद स्कूलों को खोलने का फैसला लिया जा रहा है। कई राज्यों में स्कूल खुल भी गए हैं। इस बीच कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में कोरोना का भयंकर विस्फोट हुआ है। इलेक्ट्रॉनिक सिटी के आवासीय school Shri Chaitanya girls residential school के कम से कम 60 विद्यार्थियों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके बाद स्कूल को बंद कर दिया गया है। इस परेशानी के बीच पंजाब का सियासी घमासान अचानक हाई लेवल पर पहुंच गया है। सूत्रों की माने तो पार्टी अलाकमन प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के रवैये से बेहद नाराज है। माना जा रहा है कि पार्टी सिद्धू को नहीं मनाएगी, लेकिन अखाड़ा परिषद के पंच परमेश्वर मान गए हैं। अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष रहे ब्रह्मलीन महंत नरेंद्र गिरी के उत्तराधिकारी पर उन्होंने अपनी रजामंदी दे दी है। फैसले के अनुसार शिष्य बलवीर गिरी को महंत नरेंद्र गिरी का उत्तराधिकारी बनाया जाएगा।
इस बीच मौसम विभाग के संकेत हैरान कर रहे हैं। विभाग के अनुसार चक्रवाती तूफान गुलाब का कहर अभी थमा भी नहीं है कि एक नए चक्रवाती तूफान शाहीन की आशंका ने महाराष्ट्र और गुजरात के लोगों को डराने का काम शुरू कर दिया है। अच्छी खबर यह है कि देश में गोल्ड स्टॉक एक्सचेंज खुलने का रास्ता साफ हो गया है। इसमें सोने की ट्रेडिंग इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसिप्ट के रूप में शेयर की तरह होगी। इसे बुनाकर सोना भी लिया जा सकेगा। देश के इन पांच बड़ी खबरों में आज और कल की तहरीर है। सियासी घमासान से लेकर मौसम के तेवर और सोने के जेवरों पर आइए अब विस्तृत नजर डालते हैं।
कर्नाटक की राजधानी बंगलुरु में कोरोना का भयंकर विस्फोट हुआ है। इलेक्ट्रॉनिक सिटी के आवासीय school Shri Chaitanya girls residential school के कम से कम 60 विद्यार्थियों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। दरअसल एक छात्रा को तेज बुखार था, जांच में उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इसके बाद उसके संपर्क में आई कई छात्राओं में कुछ न कुछ लक्षण देखे गए। एहतियातन जांच कराने के आदेश दिए गए। इसके बाद तो हड़कंप ही मच गया। कुल 60 छात्राएं पॉजिटिव मिली। कोरोना के इस विस्फोट के बाद स्कूल को बंद कर दिया गया है। दरअसल स्कूल ने 5 सितंबर को सीनियर स्टूडेंट्स के लिए फिजिकली क्लास शुरू किया था। 22 शिक्षकों समेत सत्तावन पूरी तरह से वैक्सीन ले चुके कर्मचारियों और चार सौ पचासी छात्राओं के साथ स्कूल दोबारा खुला था। मगर 26 सितंबर को बेल्लारी से आए एक छात्रा में बुखार, उल्टी और दस्त जैसे लक्षण विकसित होने लगे, जिसके बाद उसे कोरोना वायरस से संक्रमित पाया गया। उसका इलाज निजी अस्पताल में चल रहा है। बाकी छात्राओं को स्कूल परिसर में ही एक आइसोलेशन सुविधा में क्वारंटाइन किया गया है। ये सभी असिम्प्टोमेटिक है। नगर निकाय के अधिकारियों ने कहा कि एक निजी स्वास्थ्य सुविधा के कर्मचारी उनकी देखभाल कर रहे हैं। स्कूल अब बंद कर दिया गया है और 20 अक्टूबर या उसके बाद फिर से खुल सकता है। पंजाब में सियासी घमासान के बीच प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष से इस्तीफा देना इस बार नवजोत सिंह सिद्धू को महंगा पड़ सकता है। सूत्रों की माने तो पार्टी आलाकमान सिद्धू के रवैये से बेहद नाराज है और इसको लेकर अब तक दोनों पक्ष में कोई बातचीत नहीं हुई है। माना जा रहा है कि पार्टी सिद्धू को नहीं मनाएगी। इतना ही नहीं, पार्टी ने पंजाब में नए प्रदेश अध्यक्ष के लिए मंथन भी शुरू हो गया है। इस दौड़ में रवनीत सिंह बिट्टू का नाम सबसे आगे चल रहा है। कांग्रेस के सूत्रों के मुताबिक सिद्धू के इस्तीफे से कांग्रेस आला कमान नाराज है और उनके खिलाफ कड़ा रुख अपनाया जा सकता है। इतना ही नहीं, पार्टी नेतृत्व ने सिद्धू से अब तक बात भी नहीं की है। हालांकि सिद्धू का इस्तीफा भी स्वीकार नहीं किया गया है। कहा जा रहा था कि पंजाब प्रभारी हरीश रावत बुधवार को चंडीगढ़ जाएंगे, लेकिन फिलहाल उनका दौरा भी टल गया है, जिसके बाद यह स्पष्ट है कि इस बार कांग्रेस नवजोत सिंह सिद्धू की ओर से हुई किरकिरी को बर्दाश्त नहीं करेगी। पार्टी सूत्रों की माने तो सिद्धू का इस्तीफा स्वीकार नहीं कर कांग्रेस शीर्ष नेतृत्व उन्हें समय देना चाहता है, लेकिन अगर वह नहीं माने तो सख्त कदम भी उठाया जा सकता है। सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने आज कैबिनेट की बैठक बुलाई है। खबरों की माने तो कैबिनेट में जो मंत्री नहीं आएंगे उन पर भी कार्रवाई हो सकती है।
अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष रहे ब्रह्मलीन महंत नरेंद्र गिरी के उत्तराधिकारी पर फैसला हो गया है। शिष्य बलवीर गिरी को महंत नरेंद्र गिरी का उत्तराधिकारी बनाया जाएगा। अखाड़ा परिषद के पंच परमेश्वरों ने वसीयत के आधार पर यह फैसला लिया है। पाँच अक्टूबर को नरेंद्र गिरी का षोडशी संस्कार होना है। इसी दिन बागबरी मठ की कमान बलवीर गिरी को सौंपी जाएगी। महंत नरेंद्र गिरी की संदिग्ध मौत के बाद उनका सुसाइड नोट मिला था, जिसमें उन्होंने बलवीर गिरी को उत्तराधिकारी घोषित किया था। लेकिन मठ पंच परमेश्वरों ने सुसाइड नोट को फर्जी बताते हुए बलवीर गिरी को उत्तराधिकारी बनाने से इनकार कर दिया था। इसके बाद महंत नरेंद्र गिरी की रजिस्टर्ड वसीयत का खुलासा हुआ, जिसमें उन्होंने जून 2020 में बलवीर गिरी को अपना उत्तराधिकारी बनाया है। बता दें कि वसीयत के आधार पर ही मठ का उत्तराधिकारी चुना जाता है। 2004 में महंत नरेंद्र गिरी भी ऐसे ही मठाधीश बने थे। गौरतलब है कि महंत नरेंद्र गिरी ने तीन वसीयत बनाई थी। पहले वसीयत में उन्होंने बलवीर गिरी को उत्तराधिकारी बनाया था। इसके बाद 2011 में एक दूसरी वसीयत बनवाई, जिसमें आनंद गिरी को उत्तराधिकारी बनाया। लेकिन आनंद गिरी से विवाद के बाद उन्होंने अपनी पहले की दोनों वसीयतों को रद्द करते हुए तीसरी वसीयत बनाई, जिसमें एक बार फिर उन्होंने बलवीर गिरी को उत्तराधिकारी बनाया। चक्रवाती तूफान गुलाब का कहर अभी थमा भी नहीं है कि एक नए चक्रवाती तूफान शाहीन की आशंका ने महाराष्ट्र और गुजरात के लोगों को डराने का काम शुरू कर दिया है। मौसम विभाग के मुताबिक शाहीन नाम का चक्रवाती तूफान अरब सागर में तैयार होने वाला है और ये महाराष्ट्र और गुजरात के समुद्री किनारे वाले इलाकों में अपना असर दिखाएगा। मौसम विभाग ने गुजरात के 20 जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं दूसरी ओर बंगाल की खाड़ी में बना चक्रवात पश्चिम बंगाल के और करीब पहुंच गया है। इसकी वजह से कोलकाता के अलावा उत्तर और दक्षिण 24 परगना, पूर्व और पश्चिम मेदिनीपुर, झाड़ग्राम, हावड़ा, हुगली, पूर्व और पश्चिम बर्दवान तथा बीरभूम जिले में मूसलाधार बारिश सुबह से ही हो रही है। दूसरी तरफ शाहीन तूफान से पहले गुलाब तूफान की वजह से महाराष्ट्र के मराठवाड़ा और विदर्भ के कुछ इलाकों में मूसलाधार बारिश जारी है। मुंबई के निचले इलाकों में पानी जमा भी होने लगा है। महाराष्ट्र में एनडीआरएफ की सात टीमें राहत और बचाव कार्य में लगी हुई है। मौसम विभाग के अनुसार आज चक्रवाती तूफान गुलाब की तीव्रता ज्यादा होगी। इस दौरान मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र, कोंकण में मूसलाधार से अति मूसलाधार बरसात होने की आशंका है। गुलाब तूफान अब निम्न दाब के क्षेत्र के रूप में बदल गया है। ये खिसक कर छत्तीसगढ़ और ओडिशा के दक्षिणी इलाकों में पहुंचा हुआ है। देश में गोल्ड स्टॉक एक्सचेंज खुलने का रास्ता साफ हो गया है। इसमें सोने की ट्रेडिंग इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसिप्ट के रूप में शेयर की तरह होगी। इसे भुनाकर सोना भी लिया जा सकेगा। बाजार नियामक सेबी की बोर्ड बैठक में गोल्ड एक्सचेंज और सेबी विनियम 2021 के फ्रेमवर्क को मंजूरी दी गई। ट्रेडिंग के लिए ईजीआर का अंकित मूल्य मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज सेबी की मंजूरी लेकर तय कर सकेंगे। ईजीआर की कोई समाप्ति तिथि नहीं होगी और ईजीआर धारक जब तक चाहे इसे अपने पास रख सकेंगे और जब चाहे ईजीआर को सरेंडर कर वॉल्ट से उस वक्त के मूल्य के आधार पर सोना ले सकेंगे।
ईजीआर को प्रतिभूति अनुबंध अधिनियम 1956 के तहत एक सिक्योरिटी के रूप में अधिसूचित किया जाएगा। कोई भी मान्यता प्राप्त या नया स्टॉक एक्सचेंज के एक अलग सेगमेंट में ईजीआर ट्रेडिंग शुरू कर सकता है। गोल्ड एक्सचेंज में न्यूनतम कितने मूल्य या कितने वजन तक का ईजीआर ट्रेड हो सकेगा, ये अभी तय नहीं है। गोल्ड स्टॉक एक्सचेंज में 50 करोड़ से अधिक नेट वर्थ वाली कंपनियां वॉल्ट मैनेजर बन सकेगी। उन्हें सेबी के पास रजिस्ट्रेशन कराना होगा। भारत सोने का चीन के बाद दूसरा बड़ा उपभोक्ता है। भारतीय बाजार में हर साल 800 टन सोना खपता है। ऐसे में गोल्ड एक्सचेंज को बड़ी सफलता मिल सकती है।
अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद तालिबान आक्रामक है। उसका साफ कहना है कि हम अपने देश को शरिया के अनुसार ही चलाएंगे और किसी भी बाहरी हस्तक्षेप को स्वीकार नहीं करेंगे। इस बीच अचानक अपने क्षेत्र में अमेरिकी ड्रोन के उड़ने से वह भड़क गया है। लिखित बयान जारी करते हुए अमेरिका को धमकी दी है कि अमेरिका नियमों का पालन करे नहीं तो उसे बुरे नतीजे भुगतने पड़ेंगे। बड़ी परेशानी चीन से भी आ रही है। चीन में बिजली आपूर्ति का संकट गहरा गया है। इस वजह से घरों की बिजली काटी जा रही है और फैक्ट्री को उत्पादन कटौती के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। इस संकट की वजह से दुनिया भर में कार और स्मार्टफोन समेत बहुत से इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के उत्पादन पर असर पड़ सकता है। असर दुनिया पर पड़ना तय है, क्योंकि भारत पर आरोपों की झड़ी लगाने वाले पाकिस्तान की पोल खुल गई है। आतंकवाद पर अमेरिकी कांग्रेस की एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद जैसे भारत को निशाना बनाने वाले पांच आतंकवादी संगठनों समेत विदेशी आतंकवादी संगठनों के रूप में चिन्हित कम से कम बारह संगठनों के लिए पनाहगाह है। फ्रांस सरकार भी सख्त कदम उठाने जा रही है। वह कट्टरपंथी इस्लामिक प्रोपेगेंडा फैलाने वालों के खिलाफ मुहिम शुरू कर दी गई है। सरकार अपने देश में ऐसी छह मस्जिदों और संगठनों को बंद करने में लगी है जो कट्टरपंथी इस्लाम का प्रचार करते हैं। बड़ा परिवर्तन जापान में भी है। जापान के पूर्व विदेश मंत्री फूमियो किशिदा ने सत्तारूढ़ पार्टी के नेता पद का चुनाव जीत लिया है और इसी के साथ उनका प्रधानमंत्री बनने का रास्ता साफ हो गया है। किशिदा पार्टी के निवर्तमान नेता एवं प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा का स्थान लेंगे। दुनिया की इन पांच बड़ी खबरों पर अब विस्तार से नजर डालते हैं। अफगानिस्तान के ऊपर अमेरिकी ड्रोन के उड़ने से तालिबान भड़क गया है। तालिबान ने अमेरिका से अफगान हवाई क्षेत्र में ड्रोन संचालन बंद करने के लिए कहा है। तालिबान ने लिखित बयान जारी करते हुए अमेरिका को धमकी भी दी है। बयान में कहा कि अमेरिका नियमों का पालन करे नहीं तो उसे बुरे नतीजे भुगतने पड़ेंगे। तालिबान के प्रवक्ता जबीहुल्लाह मुजाहिद ने अमेरिका के कदम को राष्ट्रीय सुरक्षा का उल्लंघन करार देते हुए सभी देशों से आपसी जिम्मेदारियों के साथ काम करने के लिए कहा है। मुजाहिद ने कहा कि जिम्मेदारी के साथ काम करने से बुरे नतीजों से बचा जा सकता है। रिपोर्ट के अनुसार ट्वीट में प्रवक्ता ने कहा है कि सभी देशों, खासकर अमेरिका से जिम्मेदारियों के साथ काम करने की अपील करते हैं ताकि किसी भी नकारात्मक परिणाम से बचा जा सके। अमेरिका के ड्रोन ने अफगान हवाई क्षेत्र में घुसपैठ की। इन उल्लंघनों को सुधारा जाना चाहिए और रोका जाना चाहिए।
तालिबान अफगानिस्तान में शासन चलाने के लिए इतिहास के पन्ने पलट रहा है। तालिबान ने कहा है कि देश में अस्थायी रूप से 1964 वाला संविधान कुछ संशोधनों के साथ लागू किया जाएगा। अगर किसी ने जोर अगर किसी ने जोर देकर इसमें एंट्री मारने की कोशिश की तो अंजाम ठीक नहीं होगा। चीन में बिजली आपूर्ति का संकट गहरा गया है। इस वजह से घरों की बिजली काटी जा रही है और फैक्ट्री को उत्पादन कटौती के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। इस संकट की वजह से दुनिया भर में कार और स्मार्टफोन समेत बहुत से इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के उत्पादन पर असर पड़ सकता है, क्योंकि पिछले कुछ सालों में चीन दुनिया भर की फैक्ट्री के लिए कच्चे माल के बड़े आपूर्तिकर्ता के रूप में विकसित हुआ है। दुनिया भर में इलेक्ट्रॉनिक्स, दवा, प्लास्टिक, कार, ऑटोमोबाइल्स और अन्य फैक्ट्रियों के लिए ज़रूरी सामान की आपूर्ति करने के मामले में चीन दुनिया का अग्रणी देश है। चीन के मौजूदा बिजली संकट के लंबा खींचने की वजह से दुनिया भर की फैक्ट्रियों में काम प्रभावित हो सकता है। इससे ग्लोबल इकोनॉमी के संकट में आने और रोजगार एवं अर्थव्यवस्था पर काफी असर पड़ने की आशंका है। दरअसल चीन में बिजली संकट मैन्युफैक्चरर्स की बढ़ती मांग के बीच कोयला सप्लाई में बाधा के कारण पैदा हुआ है। चीन में कुछ बंदरगाह लंबे समय से बंद थे। ऐसे में पावर प्लांट की मांग के हिसाब से कोयले की सप्लाई नहीं हो पाई। यह आपूर्ति अब बाधित है और कोयला मंगाने के लिए बंदरगाहों पर लंबा इंतजार किया जा रहा है। ऐसे में चीन के कई इलाकों में सरकार ने बिजली काटने की घोषणा कर दी है। इन इलाके में मॉल, दुकानें बंद हो गई है और फैक्ट्रियों में काम रोकना पड़ गया है। भारत पर आरोपों की झड़ी लगाने वाले पाकिस्तान की पोल खुल गई है। आतंकवाद पर अमेरिकी कांग्रेस की एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद जैसे भारत को निशाना बनाने वाले पाँच आतंकवादी संगठनों समेत विदेशी आतंकवादी संगठनों के रूप में चिन्हित कम से कम बारह संगठनों के लिए पनाहगाह है। रिपोर्ट में कहा है कि अमेरिकी अधिकारियों ने पाकिस्तान की पहचान कई हथियारबंद और राज्येतर आतंकवादी संगठनों की पनाहगाह के तौर पर की है, जहां से वे अपनी आतंकी गतिविधियों को अंजाम देते हैं। इनमें से कुछ आतंकी संगठन 1980 के दशक से अस्तित्व में हैं। इनमें वैश्विक स्तर के आतंकी संगठन अफगान केंद्रित, भारत और कश्मीर केंद्रित, घरेलू मामलों तक सीमित रहने वाले संगठन और पंथ केंद्रित आतंकी संगठन हैं। रिपोर्ट के अनुसार जैश ए मोहम्मद का गठन 2000 में कश्मीरी आतंकवादी नेता मसूद अजहर ने किया था और 2001 में इसे भी एफटीओ के तौर पर चिन्हित किया गया। एलआईटी के साथ जेईएम भी 2001 में भारतीय संसद पर हमले समेत कई अन्य हमलों के लिए जिम्मेदार है। लश्कर तैयबा का गठन 1980 के दशक में पाकिस्तान में हुआ था और 2001 में इसे विदेशी आतंकी संगठन के रूप में चिन्हित किया गया। सीआरएस ने कहा, एलआईटी को भारत के मुंबई में 2008 के भीषण आतंकवादी हमले के साथ कई अन्य हाई प्रोफाइल हमलों के लिए जिम्मेदार माना जाता है।
फ्रांस सरकार देश में कट्टरवादी इस्लाम फैलाने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने जा रही है। देश ने कट्टरपंथी इस्लामिक प्रोपेगेंडा फैलाने वालों के खिलाफ मुहिम शुरू कर दी है। सरकार अपने देश में ऐसी छह मस्जिदों और संगठनों को बंद करने में लगी है जो कट्टरपंथी इस्लाम का प्रचार करते हैं। आंतरिक मंत्री जेराल्ड डार्मानिन ने बताया कि खुफिया एजेंसियों को शक है कि नवासी धार्मिक स्थलों में से दो तिहाई जगहें कट्टरवाद फैलाने में लगी हुई है। नवंबर 2020 से इनकी जांच की गई है और अब इनमें छह मस्जिदों को बंद करने का काम शुरू हो गया है। इतना ही नहीं, सरकार इस्लामवादी प्रकाशकों नवा और ब्लैक अफ्रीकन डिफेंस लीग को भी बंद करने का भी अनुरोध करेंगे। डार्मानिन ने बताया कि दक्षिणी फ्रांसीसी शहर एरिगे में स्थित नवा यहूदियों को भगाने के लिए उकसाता है और समलैंगिकों पर पत्थर मारने के लिए उकसाता है। यह संगठन नफरत और भेदभाव का समर्थन करता है। इसी संगठन ने पिछले साल जून में पेरिस में अमेरिकी दूतावास के सामने पुलिस हिंसा को लेकर विरोध प्रदर्शन किया था। इतना ही नहीं, मंत्री ने बताया कि आने वाले साल में इस तरह के 10 संगठनों को बंद किया जाएगा, जिनमें चार पर अगले महीने ही कार्रवाई होने वाली है। जापान के पूर्व विदेश मंत्री फूमियो किशिदा ने सत्तारूढ़ पार्टी के नेता पद का चुनाव जीत लिया है और इसी के साथ उनका प्रधानमंत्री बनने का रास्ता साफ हो गया है। किशिदा पार्टी के निवर्तमान नेता एवं प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा का स्थान लेंगे। पिछले साल सितंबर में पद संभालने के महज एक साल बाद ही सुगा पद छोड़ रहे हैं। लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के नए नेता के तौर पर किशिदा का संसद में सोमवार को अगला प्रधानमंत्री चुना जाना तय है। किशिदा ने पार्टी के नेता पद के मुकाबले में टीकाकरण मंत्री तारो कोनो को हराया। पहले चरण में उन्होंने दो महिला उम्मीदवारों सना तकाइची और सेइको नोडा को पराजित किया था। जापान का अगला प्रधानमंत्री बनने की दौड़ में शामिल चार उम्मीदवारों में से दो महिलाएं भी थी। साने तकाइची और सेको नोडा पिछले तेरह साल में देश की पहली महिलाएं हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री पद के चुनाव में सत्तारूढ़ लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के नेतृत्व के लिए अपनी दावेदारी पेश की है। बता दें कि जापान में शिंजो आबे का कार्यकाल काफी लंबा रहा। इसके बाद उन्होंने स्वास्थ्य कारणों के आधार पर अपने इस्तीफे की घोषणा कर दी थी। इसके बाद इकहत्तर साल के योशिहिदे सुगा को हाथ देश की कमान आ गई। अब सुगा के बाद किशिदा देश की बागडोर संभालेंगे। वह ऐसे समय में देश का नेतृत्व करेंगे जब वैश्विक पटल पर उथल-पुथल मची हुई है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।